सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप यूट्यूब ओपन करते हैं और आपको यूट्यूब पर कुछ इस तरह से दिखाता है switch to youtube.com, this version of youtube is out of date and no update are available for your device. अगर आपको बार बार ये एरर आ रहा है जब भी आप इसको सॉल्व करते हैं, और आपको इसको सॉल्व कैसे करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। मैंने पहले यहाँ पर दो वीडियो बना दी हैं, अगर आपको वो वर्क नहीं किया है तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको क्या करना होगा। कुछ लोगों का वो वर्क कर गया है तो यहाँ पर आपको जान लीजिए क्या करना है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। तो आप यहाँ पर सबसे पहले एक काम कर लीजिए, जो आपका यूट्यूब है उसको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर ऐप इन्फो देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा स्टोरेज। स्टोरेज पर आइए और यहाँ से इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। पहले क्लियर कैश करिएगा, देन यहाँ से क्लियर ऑल डेटा भी कर दीजिएगा। ये काम करने के बाद आपको यहाँ से डायरेक्टली बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद आपको क्या करना है, किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। सपोज कर लीजिए मैंने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर लिखना होगा डाउनलोड यूट्यूब ओल्ड वर्जन, ये आपको लिखना है। आपके सामने बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। अब आपको करना क्या है, सेकंड जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है लिंक, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको बहुत सारे वर्जन्स देखने को मिल जाएंगे। अब आपको क्या करना है, अगर आपने जब भी इसको अपडेट किया है आपको दस से पंद्रह दिन पुराना कोई भी वर्जन यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है, या फिर आप जो है महीना पुराना कोई भी वर्जन यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ आपको डाउनलोड कैसे करना है। यहाँ से आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर, और एक बात का आपको ध्यान रखना है, अगर आपका एक महीने पुराना वर्जन भी काम नहीं करता है तो आप उसे थोड़ा और पुराना वर्जन डाउनलोड कर लीजिए, वो आपका वर्क कर जाएगा। तो यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, ऐसे आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे ईजिली, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देख सकते हैं डाउनलोड एनीवेयर पर क्लिक कर दीजिए, ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे आप इसको ओल्ड वर्जन डाउनलोड कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम hundred and one percent solve हो जाएगी यहाँ से गाइज। सिर्फ आपको इसी बात का ध्यान रखना होगा। तो अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना होगा। हो सकता है ये बग जो है यूट्यूब की तरफ से ही हो, वो ऑटोमेटिक जो है सॉल्व कर दे यूट्यूब। तो बस आपको यही काम करना है, ओल्ड वर्जन को डाउनलोड कर लेना है। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.